हेलो एवरीवन, तो देखिए हमारा चैप्टर चल रहा है राजस्थान के संत संप्रदाय, जिसमें हमने बहुत सारे संतों के बारे में पढ़ा। तो थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, फटाफट से ध्यान दीजिए कि हमने क्या-क्या पढ़ा था। हमने रामानंदी संप्रदाय के बारे में पढ़ा था, जिसके प्रवर्तक थे रामानंद जी, जो कि उत्तर भारत में लेकर आए थे भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से, और उन्होंने सभी जातियों को समान माना। और उसके बाद हमने पढ़ा था निम्बार्काचार्य का निम्बार्क संप्रदाय, ठीक है। नेक्स्ट हमने बल्लभ संप्रदाय पढ़ा, जिसके प्रवर्तक माने जाते हैं बल्लभाचार्य जी। और फिर हमने मोस्ट इम्पोर्टेंट जो संप्रदाय था राजस्थान के संदर्भ में विश्नोई संप्रदाय के बारे में पढ़ा, जिसके संस्थापक थे जाम्भो जी, और जिन्होंने अपने अनुयायियों को 29 सिद्धांतों को पालन करने का आदेश दिया था, और उन्हें पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहते हैं। किसे? जाम्भो जी को। जसनाथी संप्रदाय, जिसके प्रवर्तक जसनाथ जी रहे, जिन्होंने 36 नियम दिए। याद रखना है, 36 नियम किसने दिए? जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों को जसनाथ जी ने दिए थे। फिर हमने संत दादू दयाल के बारे में पढ़ा था, जिनकी मुख्य पीठ जो है वो नरेना नारायणा जयपुर में है। और उसके बाद हमने उनके शिष्यों के बारे में जाना कि रज्जब जी, सुंदर दास जी और गरीब दास, मिस्किन दास, तो ये सभी दादू दयाल के मुख्य शिष्य थे। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट संप्रदाय जो है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, इस पर स्टार लगा देते हैं। राम स्नेही संप्रदाय के प्रवर्तक हैं रामचरण जी। तो रामचरण जी, जिनका मूल नाम था रामकिशन जी, यानी इनका पहले नाम था रामकिशन, बाद में इनका रामचरण नाम पड़ा। तो रामचरण जी जो हैं, इनका जन्म सोडा गांव टोंक में, सोडा गांव टोंक में माघ शुक्ल चतुर्दशी को हुआ था। याद रखना है, इनका जन्म सोडा गांव टोंक में हुआ था, वैश्य कुल में। इनकी जो मुख्य पीठ है वह है शाहपुरा भीलवाड़ा में। याद रखिएगा, इनकी मुख्य पीठ है शाहपुरा भीलवाड़ा में। सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में दांतड़ा में कृपाराम जी से दीक्षा प्राप्त करने के बाद इनका नाम रामचरण पड़ा। तो इनके जो गुरु थे वो कौन थे? कृपाराम जी, जिनसे इन्होंने दीक्षा ग्रहण की थी।
सत्रह में इनका मन सांसारिक मोह से उचट गया। तो देखिए, जब ये गलता जी के मेले में गए थे तो वहाँ इन्होंने साधुओं को धर्म के प्रति जो है उनका व्यवहार जो है वो सही नहीं देखा। वो लोग सही व्यवहार नहीं कर रहे थे, जिस वजह से इनका मन जो है संसार से उचट जाता है और ये वैरागी बन जाते हैं। तो बैरागी बनने के बाद ये कभी भी एक जगह जो है नहीं रहे, यानी ये जो है वो घूमते ही रहे। रामचरण जी जो थे वो निर्गुण भक्ति में विश्वास रखते थे, मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते थे। तो जब ये देखते हैं चारों तरफ की मूर्ति पूजा में लोग उलझे हुए हैं तो इनसे परेशान होकर वो वैरागी बन जाते हैं। तो यहाँ पर वो भीलवाड़ा में आ जाते हैं और भीलवाड़ा में आकर साधना करने लगते हैं और सभी को यहाँ पर प्रेम का जो संदेश है वो देने लगते हैं। लेकिन यहाँ पर भी उनको यही दिखाई देता है कि मूर्ति पूजा जो है वो बहुत ज्यादा होती है, तो इनसे परेशान होकर कुहाना गाँव में चले जाते हैं। तो सबसे पहले कहाँ गए? भीलवाड़ा में गए और उसके बाद ये यहाँ से परेशान होकर कुहाना गाँव में चले गए। तो कुछ समय जो है इन्होंने यहाँ पर व्यतीत किया और उसके बाद शाहपुरा नरेश जो रण सिंह थे, इन्होंने इनको यहाँ पर आमंत्रित किया शाहपुरा में। तो यहाँ पर इनके लिए जो है रण सिंह ने एक छतरी का निर्माण करवाया और एक मठ जो है वह भी यहाँ पर स्थापित करवाया। तो यहाँ पर आकर वो रहने लग जाते हैं शाहपुरा में और यहीं पर सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में इनका निधन हो जाता है। रामचरण जी के आध्यात्मिक उपदेश जो है वह अड़भेवाणी में संकलित हैं। तो अड़भेवाणी नामक ग्रंथ जो है उसमें इनके आध्यात्मिक उपदेश संकलित हैं रामचरण जी के। इस संप्रदाय के अनुयायी गुलाबी वस्त्र पहनते हैं और इनके पूजा स्थल जो है वो राम द्वारा कहलाते हैं। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन जो है आया हुआ है राम स्नेही संप्रदाय के बारे में कि इनकी जो चार पीठ है वह कहाँ कहाँ पर हैं। ठीक है, सबसे पहले तो याद रखना है कि राम स्नेही संप्रदाय की जो पीठ है वो चार कहाँ पर हैं? भीलवाड़ा में है, बीकानेर में है, जोधपुर में है और नागौर में है। उसके अलावा ज्यादा डीप में जाकर ये भी पूछा गया है कि शाहपुरा भीलवाड़ा में है, सिंथल बीकानेर में है, खेड़ापा जोधपुर में और रीण नागौर में है। और इनके जो संस्थापक हैं वो कौन हैं? तो इन शाखाओं में रामचरण जी जो हैं इनको शाहपुरा शाखा का संस्थापक बताया गया है। वहीं जो तीनों शाखाएँ हैं सिंगथल, खेड़ापा और रेण। तो इनके संस्थापक देखिए सिंगथल के हैं हरि रामदास, खेड़ापा के हैं रामदास और रेण के हैं संत दरियाव जी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चार पीठ, यहाँ से घुमा फिराकर जो है क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। कैसे भी क्वेश्चन पूछा जाए आपको तो उसका आंसर पता होना चाहिए, चाहे वो पूछे कि राम स्नेही संप्रदाय की वो चार पीठ कहाँ कहाँ पर हैं, तो आप इन जिलों के नाम याद रखेंगे। स्थान पूछा जाए तो वो भी याद रखेंगे, शाहपुरा, सिंगथल, खेड़ापा और रेण में। ठीक है, ये सभी क्या हैं? ये सभी तीन शाखाएं हैं किसकी? राम स्नेही संप्रदाय की। ठीक है, उसके बाद इनके संस्थापक जो हैं, इनके नाम जो हैं वो आपको रटे होने चाहिए। तो मेरे साथ में ही यहीं पर बोलें आप, शाहपुरा के रामचरण जी, सिंगथल के हरि राम जी, खेड़ापा के रामदास जी और रेण के दरियाव जी। कैसे भी करके इनकी ट्रिक बनाइए, चाहे इनको बार बार पढ़िए। यहाँ से देखिए हर बार क्वेश्चन आता ही है। राम स्नेही संप्रदाय का फूल डोल महोत्सव इस संप्रदाय की विशिष्टता है। तो यहाँ पर देखिए कि जो राम स्नेही संप्रदाय है, तो शाहपुरा जो कस्बा है यहाँ पर इनका तीर्थ स्थान है। तो पूरे वर्ष जो है देश भर से श्रद्धालु जो हैं वो यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर पांच दिन के लिए फूल डोल महोत्सव जो है इसका आयोजन होता है, मेला लगता है। ये मेला जो है वो मार्च अप्रैल के महीने में आयोजित किया जाता है। तो फूल डोल महोत्सव किससे संबंधित है? राम स्नेही संप्रदाय से संबंधित है। अगला है निरंजनी संप्रदाय। निरंजनी संप्रदाय के प्रवर्तक संत हरिदास जी। तो संत हरिदास जी का मूल नाम हरि सिंह सांखला था। तो इनका जो मूल नाम था हरि सिंह सांखला था और सब पहले जो है ये लूट मार करना जो है इनका पेशा हुआ करता था, लेकिन एक सन्यासी के उपदेशों ने इनका पूरा जीवन ही परिवर्तित कर दिया और उसके बाद ये अध्यात्म की ओर चले गए और लोगों को उपदेश देना जो है इनका कार्य हो गया। तो हरि सिंह सांखला जो है वो बाद में इनका नाम परिवर्तित होकर संत हरिदास जी रखा। ठीक है, जब इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है तब इन्होंने अपना नाम हरि सिंह से हरिदास जो है वो परिवर्तित कर लिया। इनका जन्म डीडवाना तहसील के कापड़ोद गांव में 1455 ईस्वी को हुआ था। तो फटाफट से अपने माइंड में ये चीज सोचिए कि जो अभी हमने हाल ही में पढ़ा है राम स्नेही संप्रदाय के प्रवर्तक रामचरण जी, इनका मूल नाम क्या था? तो इनका जो मूल नाम था वो था रामकिशन। याद रखिएगा, उनका नाम था रामचरण जी का रामकिशन और यहाँ संत हरिदास जी का मूल नाम था हरि सिंह सांखला।
तो प्रारंभ में लूट मार करना इनका पेशा था और बाद में एक संन्यासी के उपदेश से प्रभावित होकर ये खुद संन्यासी बन जाते हैं और 1513 ईस्वी में इनको बोध यानी ज्ञान जो है उसकी प्राप्ति होती है और उसके बाद ये अपना नाम बदल कर रख लेते हैं हरिदास। तो ये भी निर्गुण भक्ति जो है इस पर ज़ोर देते थे और कुरीतियाँ जो थी, जो भी समाज में व्याप्त थी, उनका विरोध करते थे। इस संप्रदाय में परमात्मा को अलख निरंजन या हरि निरंजन कहा जाता है। इंपॉर्टेंट लाइन है कि किस संप्रदाय में परमात्मा को अलख निरंजन और हरि निरंजन कहा जाता है? तो वह है कौन सा? निरंजनी संप्रदाय। याद रखिएगा। तो इनके उपदेश जो है वह मंत्र राज प्रकाश हरि पुरुष जी की वाणी में संकलित हैं। संत हरिदास जी के जो आध्यात्मिक विचार थे, उपदेश थे, तो वह मंत्र राज प्रकाश हरि पुरुष जी की वाणी इनमें संकलित हैं। और डीडवाना में 1543 ईस्वी में इनका देहांत हो जाता है। और इनका जन्म जो है वह कहाँ हुआ था? डीडवाना में ही हुआ था और इनकी मृत्यु जो है वह भी डीडवाना में होती है। इन्हें कलयुग का वाल्मीकि भी कहा जाता है। नेक्स्ट जो संप्रदाय है वह है लालदासी संप्रदाय, जिसके प्रवर्तक लालदास जी थे। इनका जन्म धोली दूब गाँव अलवर में हुआ था 1504 ईस्वी में और इनके पिता का नाम था चांदमल और माता का नाम था समदा। तो लालदासी संप्रदाय के जो अनुयायी थे ये भी निर्गुण भक्ति में विश्वास रखते थे। ये भी कहते थे कि ईश्वर और अल्लाह एक ही है और जो दूसरों को कष्ट पहुंचाता है स्वयं उसका ही जीवन जो है वो कष्ट में हो जाता है। और लालदास जी जो थे वो हिंदू मुसलमान जो हैं वो दोनों धर्मों को मानते थे और इन दोनों धर्मों की जो भी अच्छाइयाँ थी, बुराइयाँ थी, इन दोनों को ही उन्होंने अपनाया था। ठीक है, सभी को ये समान मानते थे। संत गदन चिश्ती से इन्होंने दीक्षा ली थी। तो इन्होंने दीक्षा किससे ली थी? संत गदन चिश्ती से। ठीक है, अब देखिए एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो इस तरीके का पूछा जाए कि लालदास जी के गुरु का क्या नाम था, तो आप क्या कहोगे? संत गदन चिश्ती। तो कई बच्चे जो होते हैं जो कि ऐसे सोचते हैं कि मैम ने गुरु का नाम तो नहीं लिखवाया, तो देखिए थोड़ा सा आपको डीप में जाकर सोचने की जरूरत है कि यहाँ पर नहीं लिखवाया है, लेकिन इस लाइन का अर्थ यही है कि इनके गुरु का नाम है संत गदन चिश्ती। ठीक है, जिनसे इन्होंने दीक्षा ली और इनसे बहुत ज्यादा प्रभावित होते हैं।
और संत गदन चिश्ती से दीक्षा लेकर जो भी मेवात क्षेत्र में, अलवर क्षेत्र में जो भी धार्मिक और सामाजिक कुरीतियाँ फैली हुई थी, इनको दूर करने का प्रयास किया जाता है संत लाल दास जी के द्वारा। लाल दास जी के उपदेश वाणी नामक ग्रंथ में संग्रहित है। दारा शिकोह लाल दास जी से मिलने आया था, तो ये लाइन जो है वो एक इंपॉर्टेंट। मेव मुसलमान इन्हें पीर मानते हैं, किन्हें? लाल दास जी को। और इनका मुख्य काव्य ग्रंथ जो है वह है लाल दास की चेतावनियां। तो देखिए इन नोट्स में जो भी कुछ लिखा हुआ है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से इनको याद रखना है। कुछ भी आपके एग्जाम में यहाँ से आ सकता है। मैं यहाँ पर कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं पढ़ा रही हूँ, जो भी आपके एग्जाम में पूछा जाएगा वही आपको यहाँ पढ़ना है। 1648 ईस्वी में 108 वर्ष की दीर्घायु में इनका निधन हुआ। इनकी समाधि कहाँ है? शेरपुर में, जहां पर आश्विन मास की एकादशी व माघ पूर्णिमा को मेला लगता है। याद यहाँ पर यह करना है कि लाल दास जी की समाधि कहाँ है? शेरपुर में। अलखिया संप्रदाय, जिसमें आपको तीन ही पॉइंट याद रखने हैं। इसके प्रवर्तक स्वामी लालगिरी हैं। इनकी जो मुख्य पीठ है वह है बीकानेर में, और इनका जो ग्रंथ है वह है अलख स्तुति प्रकाश। ठीक है, ये जो तीन पॉइंट है बस इतना ही याद रखिएगा। चरणदासी संप्रदाय, इसके प्रवर्तक जो हैं वह हैं चरणदास जी, और इनका मूल नाम था रणजीत। तो चलिए एक बार मैं दोबारा से आप लोगों को रिवाइज करा देती हूँ इनके मूल नाम के बारे में। संत हरिदास जो थे इनका मूल नाम था हरि सिंह सांखला, रामचरण जी का मूल नाम था राम किशन, और वहीं चरणदास जी का मूल नाम था रणजीत। ठीक है, तो इनका जन्म डेहरा अलवर में हुआ था 1703 ईस्वी में, और इनके गुरु का नाम था सुखदेव मुनि। और इस संप्रदाय के अनुयायी जो हैं वह पीले वस्त्र धारण करते हैं। और इनका जो ग्रंथ है वह है भक्ति सागर, ज्ञान स्वरोदय, ब्रह्म ज्ञान सागर, ब्रह्मचरित्र। इन्होंने नादिर शाह के आक्रमण की भविष्यवाणी की थी। अब देखिए इस संप्रदाय में सगुण और निर्गुण इन दोनों का मिश्रण बताया गया है। तो अर्थ मैंने आपको समझा दिया था। चरणदास जी ने 42 नियम बताए। चरणदास जी ने अपने अनुयायियों को 42 नियम या 42 सिद्धांत जो है वो बताए थे। वहीं पर जाम्भो जी ने कितने बताए थे? 29 नियम बताए थे, और जसनाथ जी ने 36 नियम बताए थे। तो यहाँ पर एक बात जो है वो आपकी और भी क्लियर हो गई होगी। मुख्य पीठ इनकी कहाँ है? दिल्ली में है। चरणदास जी की शिष्याएं सहजोबाई और दयाबाई थी। याद रखना है इनकी दो शिष्याएं थी, सहजोबाई और दयाबाई।
दाऊदी बोरा संप्रदाय, तो ये कहाँ पर है? गलियाकोट में स्थित है, डूंगरपुर में, ठीक है। गलियाकोट डूंगरपुर में स्थित है दाऊदी बोरा संप्रदाय। तो इसमें केवल इतना ही याद रखें। परिणामी संप्रदाय, इसके प्रवर्तक हैं प्राणनाथ जी। जामनगर गुजरात में स्थित है और ये कृष्ण जी के भक्त कहलाते हैं। इनकी जो मुख्य पीठ है वह पन्ना मध्य प्रदेश में है और इनका ग्रंथ है कुंजलम स्वरूप। तो ये कुछ पॉइंट हैं, इनको आप याद रखें। नेक्स्ट देखिए निष्कलंकी संप्रदाय, जिसके प्रवर्तक हैं संत मावजी। तो संत मावजी का जन्म जो है वह डूंगरपुर के सापला ग्राम में हुआ था। कहाँ हुआ था? सापला गाँव में हुआ था, डूंगरपुर में। तो संत मावजी जो है वो अपने विचारों को स्थायी और साकार रूप देने के लिए इन्होंने निष्कलंकी संप्रदाय की स्थापना की। तो नाम से ही स्पष्ट है, निष्कलंकी यानी ऐसा संप्रदाय होना चाहिए जो बिल्कुल अच्छा मतलब पवित्र हो और पाप रहित हो। तो ऐसे संप्रदाय की स्थापना किसने की? संत मावजी ने। वैनेश्वर धाम की स्थापना संत मावजी के द्वारा की गई थी। कहते हैं कि जब इनकी उम्र जो है वो 12 वर्ष की थी तो ये घर छोड़कर माही और सोम नदी के संगम पर आ गए थे और यहाँ पर आकर तपस्या करने लगे थे और यहीं पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और उसी दिन, जिस दिन इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, उसी दिन वहाँ पर मावजी ने वैनेश्वर नामक धाम की स्थापना कर दी थी। और इसके बाद इन्होंने धर्म उपदेश जो है देना स्टार्ट कर दिया और अपने शिष्यों में बिना किसी भेदभाव के सभी जातियों के लोगों को शामिल किया था। इनका जो प्रमुख ग्रंथ है वह है चोपड़ा, जो कि बागड़ी भाषा में लिखा हुआ है। नेक्स्ट संप्रदाय है नवल संप्रदाय, जिसके संस्थापक हैं नवल राम। तो जो भी संप्रदाय थे उनके जो संस्थापक थे उन्हीं के नाम पर संप्रदाय के नाम रखे गए हैं, तो याद रखने में आसानी रहेगी। नवल राम जी का जन्म भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को हरसोलाव नागौर में हुआ था। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? नागौर में हुआ था। इनके गुरु का नाम था करताराम। तो बचपन से ही नवल राम जो थे इनका आध्यात्म की ओर झुकाव जो है वो रहा था। तो इनका झुकाव देखकर इनके जो पिता थे इन्होंने रामानंद संप्रदाय के जो संत थे करताराम, इनके पास इनको भेज दिया ताकि आध्यात्म की दीक्षा जो है यहाँ से ले सकें। तो गुरु करताराम ने ही इनका नाम नवल राम रखा था, ठीक है। तो नवल राम जो है इनका नाम रखा किसने? गुरु करताराम ने। और इन्हें निर्गुण और निराकार ईश्वर का उपदेश इन्हें दिया था।
तो महर्षि जो नवल राम थे, इन्होंने देश में जगह जगह पर घूम घूम कर शिक्षा के महत्व को बल दिया था और जो भी समाज में रूढ़िवादिता, आडंबर, जादू टोना, मूर्ति पूजा, सती प्रथा और पर्दा प्रथा, बाल विवाह, ये सब कुछ जो सामाजिक कुरीतियाँ समाज में चल रही थी, इनका विरोध किया और लोगों को जागरूक किया। मारवाड़ के शासक मान सिंह इनका बड़ा सम्मान करते थे। तो पूछा जा सकता है इस तरीके से कि नवल राम जो थे, इनके समय कौन से शासक थे मारवाड़ में? मान सिंह थे। नवल संप्रदाय की प्रमुख पीठ जोधपुर में है, ठीक है? और इनके उपदेश जो हैं, वह नवलेश्वर अनुभव वाणी में संकलित हैं। नेक्स्ट देखिए, रामानंद के प्रमुख शिष्य। अब देखिए, हमने रामानंदी संप्रदाय में ये पढ़ा था कि रामानंद जो थे, इनके बारह शिष्य थे, जो कि अलग-अलग जाति के थे, यानी इन्होंने सभी जातियों को समानता दी। तो उनमें से संत रैदास के बारे में पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि संत रैदास जो है, ये भी बहुत महान संत हुए हैं और जो मीराबाई थी, वो इन्हीं की शिष्या थी, संत रैदास की। कहीं कहीं पर आपको संत रविदास जो है, वह भी मिलेगा, क्योंकि इन्हीं का नाम है रविदास कहें या रैदास कहें। तो ये जाति से चमार थे और कबीर जी ने रैदास जी को संतों का संत कहा। कबीर जी जो कि रामानंद के शिष्य थे, इन्होंने भी रैदास जी को क्या कहा? संतों का संत। रैदास जी के उपदेश रैदास की पर्ची ग्रंथ में संकलित हैं और गुरु ग्रंथ साहिब जो है, इसमें रविदास जी के तीस से अधिक भजन हैं। ये लाइन आपके एग्ज़ाम में आ चुकी है कि रविदास जी के तीस से अधिक भजन जो हैं वो किसमें हैं? गुरु ग्रंथ साहिब में। तो ऐसे मुझे क्वेश्चन याद नहीं है, लेकिन हाँ ये याद है कि इस टाइप से क्वेश्चन जो है वो एग्ज़ाम में आ चुका है। तो इनके विचार क्या थे कि मन रहे चंगा तो कठौती में गंगा, और इनकी शिष्या रही हैं मीराबाई। नेक्स्ट संत हैं संत धन्ना। इनका जन्म टोंक ज़िले के धुवन गाँव में 1415 ईस्वी में एक जाट परिवार में हुआ था। तो ये क्या थे? जाट थे और जाट परिवार में टोंक ज़िले में इनका जन्म होता है। राजस्थान में भक्ति आंदोलन का जनक संत धन्ना को माना जाता है। तो यहाँ पर धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश का श्रेय किसे जाता है? धन्ना को जाता है। धन्ना जो है वो किसके शिष्य थे? गुरु रामानंद के शिष्य थे और ये जाट परिवार से थे, ठीक है। और यहाँ तक कि धन्ना जो है जब रामानंद के शिष्य बन गए थे तो रामानंद ने इन्हें कहा था कि गृहस्थ जीवन में रहते हुए ही भक्ति की धारा जो है इसको बढ़ाना।
तो उनके आदेश का पालन इन्होंने बहुत किया, क्योंकि ये गुरु भक्ति जो थी उसमें बहुत निष्ठा रखते थे। इनका मत था कि जो गुरु भक्ति से ही परम पद की प्राप्ति हो सकती है। इन्होंने नाम स्मरण को ही ईश्वर प्राप्ति का प्रमुख साधन माना था। ये निर्गुण धारा को मानने वाले थे, बाहरी आडंबरों को इनको इन्होंने विरोध किया था। तो नाम स्मरण को ही ईश्वर प्राप्ति का प्रमुख साधन मानते थे संत धन्ना। ये कहते थे कि गुरु जो है, जो भी है और जो भी कहते हैं उसका पालन करना यही भक्ति है। नेक्स्ट देखिए, रामानंद के शिष्य रहे हैं संत पीपा। तो संत पीपा जो थे ये पहले एक शासक थे। इनका बचपन का नाम था प्रताप सिंह। याद रखना है, संत पीपा के बचपन का नाम था प्रताप सिंह। और ये खींची राजपूत गागरोन झालावाड़ के शासक थे। इनका जन्म 1425 ईस्वी में हुआ था और ये भी संत धन्ना की तरह काशी जाते हैं और वहां रामानंद के शिष्य बन जाते हैं। धन्ना के समान ही इन्हें भी गृहस्थ जीवन में रहते हुए भक्ति का ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो रामानंद जो थे वो यही कहते थे कि जरूरी नहीं है कि विवाह जो नहीं करते हैं उन्हीं को राम की प्राप्ति होती है, गृहस्थ जीवन में रहकर भी ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। पीपा के निवेदन पर ही गुरु रामानंद जो है वो द्वारिका जाते हुए गागरोन पधारे थे। तो पीपा जो थे, संत पीपा, इन्होंने निवेदन किया था गुरु रामानंद को कि गागरोन में आकर पधारें, तो इनके कहने पर ही ये आए थे। तो यहाँ पर ये लाइन महत्वपूर्ण है कि गुरु रामानंद द्वारिका जाते हुए गागरोन किसके कहने पर पधारे थे, किसके कहने पर यहाँ आए थे? तो संत पीपा के कहने पर ही आए थे। तो संत पीपा ने टोंक के शासक जो थे सूरसेन, इनको अपनी दौलत को संतों में बांट देने को कहा था और उसके बाद इन्होंने इन्हें अपना शिष्य बना लिया था। इनके मंदिर कहाँ है? समदड़ी गांव बाड़मेर में चैत्र शुक्ल पूर्णिमा को यहाँ पर मेला लगता है। टोडा ग्राम टोंक संत पीपा की गुफा है। एग्जाम में पूछा जा सकता है संत पीपा की गुफा कहाँ है? टोंक में, टोडा गांव में। इनकी छतरी गागरोन दुर्ग में है, झालावाड़ में। और दर्जी समुदाय जो है इन्हें अपना आराध्य मानते हैं। किसे? संत पीपा को। तो संत पीपा जो थे इन्होंने भी ईश्वर प्राप्ति में गुरु का जो निर्देशन होता है इसी को आवश्यक बताया है कि गुरु का जो आदेश है वही सर्वोपरि है और भक्ति को ये मोक्ष प्राप्ति का प्रमुख साधन मानते थे। ये भी मूर्ति पूजा का विरोध करते थे और ईश्वर की उपासना करने पर जोर देते थे। ये भी अपने गुरु रामानंद की तरह ऊंच नीच में विश्वास नहीं रखते थे, कहते थे कि ईश्वर की दृष्टि में सभी प्राणी जो है वो बराबर हैं।
संत पीपा के प्रमुख ग्रंथ थे पीपा कथा, पीपा पर्ची, पीपा की वाणी, साखिया और चेतावनी। नेक्स्ट देखिए जो संत हैं राजस्थान की, वो हैं मीराबाई। तो जो कि संत रविदास या संत रैदास इनकी शिष्या रही हैं मीराबाई। तो मीराबाई जो हैं, जिनके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, तो राजस्थान की राधा कहा जाता है मीराबाई को। और इनका जन्म चौदह सौ अट्ठानवे में कुड़की गांव पाली में हुआ था। इनके बचपन का नाम था पेमल, जो कि पूछा जा सकता है। इनके पिता का नाम था रतन सिंह और इनके दादा का नाम था दूदा। तो इनके दादा के यहाँ पर ही इनका लालन पालन जो है वह होता है और इनका विवाह जो है राणा सांगा के जो बड़े बेटे थे भोजराज, इनके साथ इनका विवाह हो जाता है। लेकिन विवाह के कुछ समय बाद ही इनके पति जो भोजराज होते हैं इनकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद जो मीरा थी इनका साधु संतों में उठना बैठना हो जाता है, जिससे ये भजन कीर्तन करने लगती हैं। तो यहाँ पर जब ये भजन कीर्तन करती हैं, साधु संतों के साथ बैठती उठती हैं, तो इनका जो देवर था यानी भोजराज का छोटा भाई राणा विक्रमादित्य, तो उसको ये बात जो है वो पसंद नहीं आती है। तो वो कई बार तो क्या करते हैं, मीराबाई को जहर देने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन मीराबाई जो थी, जो कि कृष्ण भक्ति में लीन रहती थी, उनको ये चीज समझ में नहीं आती थी। तो कृष्ण भक्ति का विचार जो है वो मीरा ने बचपन से ही धारण किया हुआ था। तो एक बार एक बारात जा रही थी, तो मीरा जो है ये सब देखती हैं और देखते ही अपनी दादी से ये क्वेश्चन करती हैं कि मेरा दूल्हा कहाँ है। तो जब वो छोटी थी, अनजान थी, इन चीजों के बारे में नहीं जानती थी, तो दादी जो है तुरंत ही उनको बोल देती हैं कि जो गिरधर गोपाल हैं वही तुम्हारे दूल्हे हैं। तो ये जो है उनके माइंड में उसी वक्त बैठ जाता है और तभी से मीरा जो है गिरधर गोपाल जो है इनको अपना पति मानती हैं। तो मीरा जो है वो अपने अंतिम समय में गुजरात चली जाती हैं और गुजरात में द्वारिका के जो रणछोड़ मंदिर है वहां मंदिर में जो मूर्ति होती है उसी में समा जाती हैं। श्री कृष्ण को ये अपने पति के रूप में ही मानती थी। गीत गोविंद, रुक्मणी मंगल, सत्यभामा रो रूसणो, ये सभी पुस्तकें किसके द्वारा लिखी गई हैं? मीरा जी के द्वारा लिखी गई हैं। रत्ना खाती ने नरसी जी रो मायरो लिखा है। तो देखिए ये जो रत्ना खाती थे इन्होंने नरसी जी रो मायरो लिखा, जिसमें मीराबाई के भजन हैं। ठीक है, तो जो मीराबाई जो थी इनकी जो पदावलियां हैं, इनके दोहे जो हैं ये प्रसिद्ध हैं। तो यही जो हैं इनके भजन वगैरह इनके इन बुकों में लिखे हुए हैं। ठीक है, जो कि गीत गोविंद है, रुक्मणी मंगल है, सत्यभामारो रूसड़ो है, नरसी जीरो मायरो है। तो इनका नाम याद रखिएगा, हो सकता है एग्जामिनर पूछ ले कि नरसी जीरो मायरो जो है किसने लिखा, रत्ना खाती ने लिखा। तो ये मीराबाई के सहयोग से ही इन्होंने लिखा था। इसमें मीराबाई के भजन हैं, दोहे हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, तो इनका जन्म फारस में हुआ था और इनकी मृत्यु अजमेर में हुई थी। तो इनका जो मुख्य कार्य स्थल रहा वो अजमेर ही रहा, यहीं पर इनकी दरगाह है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है इनका समय माना जाता है जब पृथ्वीराज चौहान का जो समय था उस समय ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है वो भारत आते हैं, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं कि मोहम्मद गौरी के समय ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर आए थे। इनके पिता का नाम था हजरत ख्वाजा सैयद और इनकी माता का नाम था बीबी शाहिनूर। तो इनके माता पिता का नाम जो है वो नहीं पूछा जाएगा। पूछा क्या जाएगा? पूछा ये जाएगा कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है इनका मुख्य कार्यस्थल कहाँ रहा? अजमेर में रहा। पृथ्वीराज चौहान या मोहम्मद गौरी इनके समय ये भारत आए थे। अजमेर में इनकी दरगाह है अजमेर शरीफ के नाम से, ठीक है, याद रखना है, यही इनकी दरगाह है। किस नाम से? अजमेर शरीफ के नाम से इनकी दरगाह है। और इनके गुरु याद रखिएगा शेख उस्मान हारूनी। इनको चाहने वाले जो हैं इनको क्या कहते हैं? ख्वाजा साहब भी कहते हैं और गरीब नवाज भी कहते हैं। तो हमारा जो टॉपिक है राजस्थान के संत संप्रदाय, ये यहाँ पर पूरा होता है। हमने बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ लिया है। इसके अलावा जो है राजस्थान के संत संप्रदाय के बारे में आपको नहीं पढ़ना है। जो भी मैटर यहाँ से आपको दिया जा रहा है वो सभी आपको याद रहना चाहिए, ताकि आपके एग्जाम में कुछ भी पूछा जाए, कैसे भी घुमा फिरा कर पूछा जाए, आपको उसका आंसर आना चाहिए, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे, नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.